नमस्कार मित्रों जै मातादी, मित्रों आप शबी का हार्तिक स्वागत है मित्रों देनिक राश्य फल की बात करनी जा रहे हैं शताई जुलाई मंगलवार की देनिक राश्य फल की बारे में ग्रह गोचर की इस्तिती के अनुशार कौन से बड़ी परिवर्तन आज आपकी देनिक जीवन में देखने को मिल शक्ती है यहाँ जानकारी चंद राश्य पर आधारित आपको देनी जा रही है आज का दिन किस रहश्य प्लान करें ताकि दिन खाश बने जानने के लिए आन्त तक जरूर बने रहें चलिए शुरुवात करती हैं पंचांग से पंचांग की बात करें तू 27 जुलाई मंगलवार का दिन रहेगा और स्रावन महा के क्रिश्न पक्ष की चतुर्थी तिथी रहेगी रातरी दो बसकर 28 मिनट तक इसके उपरांथ क्रिश्न पक्ष की पंचमे तिथी आरंभ हो जाएगी शत्विसा नक्षत रहेगा सुभा 10 बसकर 14 मिनट तक इसके उपरांथ पूरु भाद्र पदा नक्षत आरंभ हो जाएगी सुभन योग रहेगा रातरी नौ बसकर 10 मिनट तक इसके उपरांथ अतिगंड योग आरंभ हो जाएगी सूरी रासी रहेगी करक राश्य पर चंडर इस दिन कुम्ब राश्य में सुभा 4 बज कर 33 मिनट तक इसके उपरांत में राशी से गोचर करेंगी आज का अबिजित मोर्थ कश्रमे रहेगा दोपहर 12 बसकर 7 मिनट से 12 बसकर 58 मिनट तक यहाँ श्रमे निवेश कर शकती है और राहुकाल कश्रमे रहेगा शाम 3 बसकर 50 मिनट से 5 बसकर 28 मिनट तक यहाँ श्रमे निवेश करने से आपको बचना चाहिए क्योंकि यहाँ श्रमे और सुब माना जाता है चलिए बात करते हैं देनिक राश्रिफल करक राश्रिफ वाले जातक आज आज आपको उल्जहन का सामना करना पड़ शकता है और दफ्तर में किसी सहयोगी से बहस हो शकती है आप बहुत अनुसासी थे और आप बहुत ही बहतर तरीके से अपने काम और करियर के मुद्दि से निप्टाने के लिए करक राश्रिफ वाले जातक बड़े बुजर्गों की सेहत को लेकर परिसानियों का सामना करना पड़ शकता है और खर्श आपका जादा होगा करक राश्रिफ वाले जातक आज आपकी उधार की रकम वापस मिलने की संभावना है और कारो बार में आज आपको लाब होगा शाथ ही सिक्षा के स्षेत्र में भी अच्छे परिणाम नहीं मिलेंगी मन में आपकी उगरता रहेगी और वानी पर आज आप संयम रखें करक राश्रिफ वाले जातक भाग आपका शाथ देगा और आपके रुके हुए काम आगे बढ़ेंगे करक राश्रिफ वाले जातक आप आर्थिक रूप से अच्छा रहेंगे और कुछ अतिरिक प्रयासों से आप पुराना रीन वापस मिल शकता है कोई भी निविस करने से पहले आप किसी जानकार वैक्ति की सलह जरूर है ये आपके लिए अच्छा रहेगा और आपको जानकारी मिलेगे करक राश्षी वाले जातक आपके विरोधी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे आज आपका प्रेम संबंध समाने रहेंगे मित्रों अगर इन सबी जानकारियों से आप शेहमत हैं और भगवान बजरेंग बली का आप सच्चे भक्त हैं तो विडियो को लाइक जरूर कर दें शाथ ही सच्चे मन्शे कमेंट बॉक्स में जय बजरेंग बली अवश्य लिख दें धन्यवाद देन आपका शूब रहें झाल